नमस्कार दोस्तों, वन मिलियन्स जीके में आपका स्वागत है। आज का वीडियो भारत में चुनावों के दौरान लागू होने वाली आचार संहिता नीती के बारे में है। तो चलिए देखते हैं। आचार संहिता नीती एक मार्कदर्शक सिध्धान्त है जो चुनावों के दौरान, स्वतंत्र और निश्पक्ष चुनाव सुनिष्चित करने के लिए राजनीतिक दलों, उम्मीदवारों और सरकार के लिए व्यवहार के नियमों का एक समूह निर्धारित करता है। यह नीती सभी चुनावों पर लागू होती है जिसमें लोकसभा, राज्य विधान सभा और स्थानिय निकाय चुनाव शामिल है। आचार संहिता नीती के कुछ लक्षे हैं जिसमें शामिल हैं पहला पॉइंट है निश्पक्षता और समानता। यह नीती सुनिष्चित करती है कि सभ नहीं उम्मीद्वारों को चुनाव लड़ने का समान मौका मिले, कोई भी दल या उम्मीद्वार को अनुचित लाब ना उठाने देना इसका मुख्य लक्षे है। को पारदर्शी बनाती है और सभी हित धारकों को चुनाव प्रक्रिया में भाग लेने के लिए प्रोच साहित करती है। तीसरा पॉइंट है उम्मीद्वारों को मतदाताओं को लुभाने के लिए मुफ्त उपहार या भोजन देने से मना किया जाता है। चौथा पॉइंट है चुनाव प्रचार के दौरान शराब और नशीली दवाओं के उपयोग पर प्रतिबंध है। पंचवा पॉइंट है चुनाव प्रचार के लिए निर्धारित समय सीमा का पालन करना अनिवार्य है। उल्लंगन करने पर दंड आचार सनहिता का उल्लंगन करने पर चुनाव आयोग दंडात्मक कारवाई कर सकता है। इसमें उम्मीदवार की उम्मीदवारी रद्ध करना, जुर्माना लगाना या चुनाव प्रचार पर रोक लगाना शामिल है। तो दोस्तों संक्षेप में आचार सनहिता नीती भारत में स्वतंत्र और निश्पक्ष चुनाव सुनिष्चित करने के लिए एक महत्वपूर्ण धांचा है। यह नीती सभी पक्षों के लिए एक समान मंच तयार करती है और मतदाताओं को स्वतंत्र रूप से निर्णय लेने का अधिकार देती है। अगर आप इस विशय पर और अधिक जानना चाहते हैं तो कमेंट्स में जरूर बताएं। अगर आप UPSC, SSC, NDA, RRB जैसी परिक्षाओं की तयारी कर रहे हैं और सटिक और महत्वपूर्ण समान गान की आवाश रखता है तो हमारे चैनल वन मिलियन जीके को सब्सक्राइब करें और हमारे साथ जुड़े रहे। हम निशित रुप से आपकी परिक्षाओं की तयारी में मदद करेंगे और आपके समान ग्यान को मजबूत और सुरक्षित बनाएंगे। धन्यवाद और जै हिंद।